Hello everyone, welcome back our YouTube channel. तो आज की वीडियो में हमारे पास एलजी का डेटन का एसी है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि टाइमर कैसे लगाना है कि अपने आप एसी ऑन हो जाए। तो आपने क्या करना है कि यहाँ पे जो हमारा एसी डेटन का एसी है, तो हमने जो इसका एमसीबी है वो ऑन कर रखना है आपने। तो हम इसको बताएंगे कि टाइमर कैसे लगाना है, ठीक है गाइस। तो सबसे पहले फाइव फिफ्टी ये टाइम हो गया, तभी हम क्या करते हैं, इसको आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइमर की ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे टाइमर की ऑप्शन मिलेगी, तो आपने क्या करना है, इसको दबाना है। ये ऑन की ऑप्शन आ गई। तो आप अभी हम फाइव फिफ्टी का टाइम नहीं लगाना, अभी हमने सिक्स पी एम का यहाँ पे लगाएंगे। ये हमने लगा दिया और यहाँ पे आपने सेट पे क्लिक कर देना है। वहाँ पे जो है एक का क्लॉक बना हुआ आ गया है, यहाँ पे चेक कर सकते हैं आप, क्लॉक बना हुआ आ गया है। तो अभी जो टाइम हुआ है फाइव फिफ्टी नाइन हुए हैं, तो हमने सिक्स पी एम का हमने यहाँ पे टाइमर लगाया है। तो अभी अभी अब देखते हैं कि कैसे टाइमर ऑन हो जाता है, एसी ऑन होता है या नहीं होता, और इसको हम ऑफ भी बताएंगे आगे आने वाली वीडियोस के लिए। जो अभी इसमें कई ऐसे पावर सेविंग मोड भी हैं और इससे बिजली काफ़ी बचती है और काफ़ी फ़ायदा होगा आपको, ठीक है गाइस। तो अभी हमने छः बजे का इसका अलार्म लगाया कि ये ऑन हो जाएगा, ऑन का यहाँ पे साइन आ गया, ठीक है, आप चेक कर सकते हैं। और ए एम पी एम का आप ध्यान ज़रूर रखें। उसके बाद ये टाइमर यहाँ पे क्लॉक शो होगा, तो आप समझ जाना कि यहाँ पे जो है टाइमर है वो लग गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं कि छः बज गए हैं। तो अभी जो यहाँ पे शो होने लग गया ट्वेंटी फाइव डिग्री टेम्परेचर। अभी जो हमारा एसी है वो ऑन नहीं हुआ है, यहाँ पे शो हो गया है। तो अभी देख सकते हैं जो हमारा एसी है वो अपने आप है वो ऑन हो चुका है। एसी ऑन हो गया है, मैंने कोई भी बटन नहीं दबाया और टाइमर लगाया था। टाइमर लगने की वजह से यहाँ पे जो एसी अपने आप है वो ऑन हो चुका है। आप ये चेक कर सकते हैं। मैं आपको इसका आवाज़ वगैरह भी चेक करवाता हूँ। यहाँ पे ये फ़ैन, इसका फ़ैन की यहाँ पे आप थोड़ा सा नॉइज़ सुन भी रहे होगे, फ़ैन की साउंड जो थोड़ी सी आ रही है। और एसी हमारा चल गया है, हवा वगैरह काफ़ी अच्छी आने लग गई है और काफ़ी बढ़िया एसी हम यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। एलजी का एसी काफ़ी अच्छा है as compare to Voltas, I think मुझे जो लगता है। बाकी आप अपने जो बारे में बता सकते हैं कि कौन सा आपको बेस्ट लगता है। बाकी इस पर मैं वीडियो भी ज़रूर बना दूंगा कि यहाँ पे पावर सेविंग मोड भी इसमें दिए गए हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको कर यहाँ से कि हमने इसको कई दो, जैसे कि हम सोचते हैं कि दो घंटे हम एसी चलाना है, फिर हमने इसको बंद कर देना, अपने आप बंद हो जाए। तो अभी हम इसका टाइमर है वो बंद करने का लगाएंगे, ठीक है। इसमें एक बार आपने क्लिक करना है, ऑन का आ गया, उसके बाद ये आ गया ऑफ का, ऑफ ब्लिंकिंग करने लग गया। अभी छः बजे हैं, तो अभी हम ना क्या करते हैं, छः दस का लगा देते हैं और सेट पे क्लिक कर देते हैं। सेट पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे क्लॉक आ गया, ठीक है। आपको चेक करवा रहा हूँ, ये क्लॉक है वो बना हुआ आ गया है। अभी छः बज के एक मिनट हुए हैं। तो अभी जो अपने आप है वो एसी ऑन ऑफ हो जाना चाहिए, ठीक है गाइस। तो कई क्या करते हैं कि यहाँ पे कई मैंने यूट्यूब में वीडियो देखा, वो क्या कहते हैं कि यहाँ पे एसी ऑफ नहीं होता टाइमर ऑफ से, तो आपको स्लीप मोड पे ऐसे लगाना पड़ता है, ऐसे सेटिंग करनी पड़ती है। कोई ज़रूरत नहीं आपको कोई भी स्लीप मोड लगाने की, इसमें ऑफ की जो उन्होंने अपने आप खुद दी हुई है। कई ऐसी कोई उन्होंने डिफ़ॉल्ट होगा तो इसी वजह से वो काम नहीं करते, ठीक है। तो अभी हमने ऑफ का टाइमर लगाया है, छः बज के दो मिनट हो गए हैं। अभी हम देखते हैं कि ये क्या आपको दिखाएंगे। तो गाइस टाइम हो चुका है छः बज के नौ मिनट और एक मिनट बाकी रह गया है एसी को अपने आप टर्न ऑफ होने के लिए। तो अभी मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, आपको अपने आप जो एसी है वो ऑफ हो जाएगा। बाकी फीचर्स और आके जो भी इसको हम कैसे कैसे नए फीचर्स भी हैं, हिडन फीचर्स भी हैं, तो उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। और सिक्स नाइन हो गए हैं, छः बज के नौ मिनट, और सिर्फ ओनली वन मिनट लेफ्ट रह गया। तो पावर कंजम्पशन कैसे लो करेंगे इसकी और अच्छी कूलिंग कैसे लाएंगे, इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा। तो उतने में आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक, और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी तो सबसे पहले जो स्क्रीन इसकी ऑफ हो गई है, स्क्रीन इसकी ऑफ हो गई है रिमोट की। तो अभी जो एसी है देख सकते हैं आप, अभी एसी ऑफ नहीं हुआ है, स्क्रीन इसकी ऑफ हो गई है। तो अभी कुछ सेकंड्स के बाद ये भी जो एसी है वो ऑफ हो जाएगा। दो देख सकते हैं अपने आप जो एसी है वो अपने आप ऑफ हो गया है। देखिए मैंने कोई भी बटन नहीं दबाया और जो भी हमारा जो टर्न ऑन और टर्न ऑफ वाला काम था वो हो गया है, ठीक है गाइस। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। वीडियो कैसी लगी सिर्फ एक कमेंट करके ज़रूर जाना कि हमारा जो आगे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन बढ़ता रहे। Thank you guys.